इस बाद को अप्रति युगिता में आपका भी नहीं दम करता हूँ मैं आज के विशेट आज नहीं मुलिक किताबर तकी सीमिट रह गए हैं कि पक्स में अपने विचाथ प्रसूत करना हूँ मांदे बर दया, करोना, इमानदारी, सत्य वादिता, परोपकार, करतावे निष्टा आजी गुणों को नहीं गुण कहते हैं आपसी प्रेव, दया, सबका मंदल चाहना ये ऐसे सरव मांदे व्यवान हैं जिने हर दर नहीं दिता में सम्मिलित करता है जिने समझने और पारण करने के ये कही तरह की किताबे, कहानिया, प्रवचल, आधिर पढ़ाए, लिखाए और सुनाए जाते हैं बहुत है, इसमें कोई दोड़ा है, कि आजब बैग्यानिक युग में जी रहे हैं मनुष्य निकास की सीमाई नाम नाया है ग्लोग बैग्याशन के इस दोर में दुनिया की सीमाई समझ रही है मान अध्रमान लांग्री की तहियारी में है मैं अपने मित्रों से पूसना चाहता हूँ कि क्या किताबें हमें जीवन के आवसक्ता के अनुशार जहबार में आने माल दिखसा दे पाती हैं किताबें जंसे परिक्सर प्राप्तगर संसार सागय में खुद को असमण हर अक्सब पाता है किताबें नहतिक भूल और ख्यान तो उदाथ पूसी का सादन में नहीं मत पाता है महोदै अठारा पुरानों का साथ जो सभी लोग बजबन से पढ़ते आए है अस्टादस पुराने सुख व्यासर से वजरां गया परोपकारापनिया पापाय पार पीर नहीं अर्थाथ पारिक पुर्णिधन है दूसरों को कशुदिना पाप है हम भली भाती जाते हैं कि परहित के कारण कादीजी ने गोर्यां खाई सुख राज में जाय प्रिया मैर्जी ददिशी ने तो स्वेच्छा दे हट्डियां तक गांग करती आगी आगी अनुलत उतराणा पढ़ते आए हैं और पढ़ते रहेंगे परन्तु आगी भाती जूद में वक्ति पूरी तरह स्वार्थी के वसिभूत हो चुका है परमार्स और परोपकार की फावर में फोने तालवर्त हो चुकी है परोपकार करते समय वक्ति परे लावानी की गर्मा करता है जो आपस में दूरियां बढ़ा रहा है तथा आपस में हमें दूरियां की सायदा नहीं जड़ते हैं बड़त मार्स में नेतिक्ता की बादे तक्किया नूसी माने जने लगी है इमांदारी को पूर्गता, करूना को कमजोरी, सरमंगल परोपकार्ण वा भाईचारी को पादबास वा जोग माने जने लगा है मानने बाद, हमारी वबस्ता ये ऐसी हो चुकी है कि सबकुछ धन्बल से ही संबब है किसी को तथा कजित अच्छिश्चन सरस्तान में जाना है तो सिर्फ पैसा जाईए किसी का इलाज कराना है तो सिर्फ धन चालिए ना तक कि कोई द्याब चार प्रस्तुत्रत ने के लिए भी अपना ही पशन लगाना पड़ता है अगर सबकुछ धन्बल सही होता है तो कि प्रेज, भाईचारा, करोना आदे मुझे कहां रहता है अंत मैं का इतना ही कहोगा कि कोई भी इंसान अपना नेतिक विवाद नहीं बजल सकता इसलिए नेतिक सिक्षम की कोई चल्वाद नहीं होती अफ़ादारी, साहर, विष्टा, दूसरों के भाव समझता आदिक कदम तर कदम अनुभव से सिर्के जाते हैं नागी किताबों से, धन्यवाद